नमस्कार दोस्तों गारगी क्लासेश पर आपका स्वागत है डेट आज की 18 नवंबर 2021 और देख लेता हैं इंडियन एक्स्प्रिस की इंपोर्टन न्यूज जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे फर्स्ट न्यूज रहेगी एंफोर्स्मेंट डिरेक्टर चीफ को एक साल का एक और एक्स्टेंशन मिल गया है अभी जो ओर्डिनेंस डिक्लियर किये थे उनकी बेसिस पे जानेंगे इस मुद्दे को दूसरी हम न्यूज देखेंगे असर सर्वे से रिलेटेड जिसमें पेंडेमिक की वज़े से बच्चों की एजुकेशन पे क्या असर पड़ा है वो जानेंगे इसके आगे हम देखेंगे कि पाकिस्तान में एक लौ पारित हुआ है जिसमें कुल भुशन जाधव को रिव्यू ऑप्शन देने का एक पॉइंट है बट हमारी तरफ से मतलब डैली की तरफ से स्टेटमेंट गए हैं कि ये जो कदम है ये एनफ नहीं है और कुछ नया नहीं किया जा रहा है इसके अलावा हम आगे जो न्यूज देखेंगे वो रहेगी एक ये चोटी न्यूज है यहाँ पर इसको हम यहीं पर देख लेते हैं कि अभी पार्लियमेंट का सेशन शुरू होगा उससे पहले ही अभी हम जो अभी आप देखते हो कि सेवेंटी फाइव सेवेंटी फिफ् तो उसमें उन्होंने एड़रस करते हुए जो भी प्रिजाइडिंग आफिसर यह फ्के चेयरमन तोमें लेजिसलेटाइव जेुकिन करते हुए कहा की और हमें कैसे भी करके वन नेशन वन लेजिसलेटिव प्लेटफॉर्म पे काम करने की जरूरत है जिससे के इंटेग्रेटेड मैनर में हर एक असेंबली हर एक लेजिसलेटिव हाउस अपने खुद के एक्सपीरियंसे उस पे शेयर करेगी तो उसका फायदा यह होगा कि वहाँ से दूसरे लेजिसलेटिव हाउसेज उन लर्निंग्स के बेसिस पे कुछ अच्छा और प्रेड़क्टिव काम कर पाएंगे तो उस पॉइंट आफ इसके आगे एक न्यूज यह है कि यूएस एमबसी ने अपनी जो भी यूएसे की जो विमन इंडिया क के ट्रेवल पर आई हुई हैं तो उनको यह का है कि आप इंडिया में ट्रेवल अकेले मत करो क्योंकि यहां पर सेक्शुल अब्यूज सेक्शुल असॉल्ट बहुत जादा हो रहे हैं और इसी चीज़ को हाईलाइट करते हुए उन्होंने अपनी तरफ से गाइडलाइन दि दिया गया था जम्मु कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को रिवाउक कर लिया डिवाइड कर दिया दो यूटी में तो उसके बाद में यह इस तरीकी के स्टेट्मेंट दिये गये थे सेक्यूरिटी पॉइंट आफिस हो तो यह अपने आप में कोई पहली बार नहीं है यूए थर्टी सिक्स पोस्ट को रिमूव करने के लिए बोला है कुछ लोगों ने पोस्ट डाल दी जिसकी वजह से वाइलेंट हो सकता था तो उस डर के चलते हटा दिया आपको पता है त्रिपुरा में भी एक वाइलेंट आउट ब्रेक देखने को मिला था भी रिसेंटली जिसक की वज़े से कितने अरेस्ट हुए थे जो यू ए पी ए एक्ट है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रेवेंशन एक्ट के तहित अरेस्ट भी किये गए थे और दूसरा जो आंदरप्रदेश की जो प्रोवीजनल कैपिटल है अभी तक तो कन्फरम नहीं कह सकते बात्चीत ह हो रही है जहां तक हैं अमरावती ही कैपिटल बनेगी अंदरप्रदेश की तो अमरावती में भी वाइलेंट आउट ब्रेक हो गया सोशल मीडिया पोस्ट की वज़े से तो महारास्ट्रा गवर्मेंट ने ये बात कह दी तो यह आप एड़ कर सकते हो सोशल मीडिया ठीक है उसके बारे में आप एक बार डिटेल पढ़ोगे जरूर यूपिसन पुरी केप के बारे में तो ये दो तो आपके सामने हो गए टैंपल के बारे में स्टडी करना कौन से स्टेट में खाल भरों और साथ में आंप इंडिया की जो टैंपल आर्किटेक्चर है उसको अगर आपके पास में नेतिन सिंगानिया बुक है तो उससे रिवाइज कर लो और अगर नहीं है तो आप टेंपल आर्किटेक्ट्चर इन इंडिया फॉर यूपीएसी ऐसे करके आप सर्च कर लो गूगल पे कंटेंट मिल जाएगा आपको तो जरूर पढ़ोगे आप ठीक है इसके अलावा हम देखेंगे इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया ने अपनी तरफ से इंटरनेशनल ट्रेनिंग मोड्यूल्स लाउंच किया है पाँच ठीक है जिसमें कि पोल की प्लानिंग कैसे होगी इलेक्शन की प्लानिंग इलेक्शन में पॉलिटिकल पार्टीज को डी ये आई है कि अगर वो 45 मिनिट की डेली वाक कर लेते हैं तो चांसे ये हो जाएंगे कि लगबग बहुत से लोग जो है वो बच सकते हैं कैंसर डिजीज सें ये बताया जा रहा है इसके अलावा एक ये वाला पोर्शन हम जरूर देखेंगे जिसमें फ्रीडा कहलो ठीक इसके अलावा दस ट्राइबल म्यूजियम लांच किये जा रहे हैं जिनमें एक तो हो चुका है बिर्सा मुंडा के नाम से वो हम जानेंगे इसके आगे यहाँ पर राजस्तान में जो पुशकर मेला होता है उसमें केमल लौका क्या असर रहेगा 2015 का ये हम सबसे लास्ट में CVC Act में और एक आपको पता Delhi Special Police Establishment Act 1946 उसमें अमेंडमेंट किये गये थे rumada के बेसिसमें जिसमें की डोनों के डिरेक्टर्स एक तो stadium ыми एक टे लेघेंडे के को उनके टेन्योर को एकस्टेंड करते होए टोटल 5 साल का एक साल को बेसे पातो की और और इसका और एकर यॉतक मिल गया है basically ordinance इनहीं के लिए यह आल लाया गया था ठीक है तो यह जो चेंजिस लाया गया है यह हमने अल्रडी देखी लिए कि सेंट्रल विजिलेंस कमिशन इसके अंडर में तो एडी को extension मिला है और डैली special police establishment act इसके लिए ordinance जो लाया गया था इसमें CBI के डिरेक्टर को extension की बात की गई थी total maximum जो tenure था वो five year तक कर दिया गया था और normal circumstances में देखे बिना कोई extension के तो इसमें लिखा हुआ है कि दो साल से कम का tenure नहीं होगा ठीक है जो डिरेक्टर्स हैं CBI के या फिर ED के उनका tenure दो साल से कम का नहीं होगा बाकि extension जो है वो maximum तीन साल का और मिल जाएगा तो total हो जाएग देखो pandemic की वज़े से government schools की तरफ बच्चे ज्यादा shift हो गए हैं और ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है वो अब tuition लेना शुरू कर चुके हैं तो इस report पे एक बार अगर नजर डालें तो हमें ज्यादा clearance आ जाएगी ठीक है basically यह जो असर report है इसके full form होगी annual status of education report ठीक है और यह report जो है release की जाती है NGO है प्रथम नाम से ठीक है ठीक है non-governmental organization प्रथम उसके दुआरा यह study की जाती है annual basis पे अब outcome क्या है इस study का वो जानते हैं सबसे पहला important तो कि government schools में जो enrollment है ना वो rise हुआ है ठीक है 65.8% से बढ़गर के 70.3% pandemic के एक साल के अंदर अंदर ठीक है त होने लग गए है private schools में admission decline होने को देखने को मिल रहे हैं इसके आगे private schools में admission की बात करें तो 2020 में 28.8% students जो थे वो private schools में enrolled थे जो कि अभी घड़कर 24.4% तक आ चुके हैं दूसरा outcome यह clear हो गया हमारा इसके अलावा जो school में enrolled ही नहीं हो रहे हैं बच्चे education के opportunity जिनके पास न okay यह भी clear हो गया फिर next जो trend देखने को मिला है वो कि tuition classes ज्यादा ली जा रही है बच्चों के दुआरा ठीक है और इसमें main जो आप देख सकते हो survey में यह बताया गया है कि tuition लेने वाले जो बच्चे हैं उनका trend 32.5% पहले हुआ करता था वो जो की बढ़कर 39.2% मतलब tuition ज्य है वो ज्यादा सज्यादा external support देना चाहते हैं अपने बच्चों को education के लिए जिससे की pandemic की वज़े से जो gaps आ गए उनको learning में जो gaps आ गए उनको fulfill किया जा सके third outcome यह हो गया इसके आगे यह जो survey है जिस पर basis यह report declare की गई है इसका यह survey हुआ September October 2021 अभी recent दो महीनों की बात है ज इसमें pandemic जैसे जैसे down हुआ तो वैसे वैसे यह जो educational activities बढ़ी तो उसके basis पर तो लगबग 75,234 बच्चों पर यह survey किया गया जिनकी उमरती 5-16 साल और जो districts है वो cover किये rural districts 581 और 25 states और 3 UTs में survey किया गया और survey करने वाला कौन है NGO प्रथम तो इसमें यह जो data है यह इतना important नह इसके आगे यह बताया जा रहा है कि लगबग 26.1% ऐसे बच्चे थे survey में जिनके घर में phone होते हुए भी उनको education access नहीं हो पाई ठीक है education नहीं मिल पाई और लगबग 40% तो ऐसे बच्चे हैं जिनके पास में कोई phone device या smartphone अवेलेबल ही नहीं थे ठीक है एक ही outcome निकला इसक स्कूल के headmasters इनसे भी देगो बाचीत की गई थी तो उनका यह कहना है कि ज़्यादा तर बच्चे जो private schools को छोड़ कर के आए हैं वो एक तो इसलिए आये हैं कि education quality private schools में इतनी अच्छी नहीं मिल पा रही और fees भी exorbitant है तो इस वज़े से वो shift हो गए 15% ने यह बताया कि ह cities से गाओं में आ गए इस वज़े से government schools में आ गए और कुछ लोगों ने यह बात कही 62% ने से कुछ नहीं ज्यादा था रहने maximum जो government school में shift हो गए ना उनका यह कहना था कि financial distress बहुत जादा हो गई इस वज़े से government schools में डालना मजबूरी हो गई ठीक है और एक segment और बताता हू है English में राइट तो उसी तरीके से English medium में पढ़ाने का एक trend है कि ज्यादा भी नहीं तो English में अगर knowledge English में command होगी English language पे तो job तो मिली जाएगी अच्छी ठीक है ज्यादा भी नहीं तो call center की job भी मिल जाएगी एक मैं common बात बोल रहा हूं ठीक है और इसी वज़े से बच्चे ह पढ़ रहे हैं अब गाओं में जो government schools हैं वो English medium की हो रही है देरे देरे तो उसका फायदा गाओं के बच्चों को भी हो रहा है वो बाठीक है कि इसमें एक issue आता है कि हम हमारी language का जो concept हो उसको decline करते चले जा रहे हैं पर वही चीज है market economy सुबा हमने देखा भी था ना education में knowledge है वो एक commodity बन गया है जब से हम neo-liberal societies में जी रहे हैं जब से हमने LPG policy adopt की है जिसकी वज़े से ज़्यादा प्राइवेटाइजिशन हो गया education का सुबह article discuss किया था तो उसी line में आप ये देख सकते हो ठीक है तो pandemic का education पे क्या असर आया वो हमने यहां पे समझा इसके option देना कि वो अपने अगेंस्ट में जो भी कारवाई हो रही है पाकिस्तान में उसको review कर सकें बिसिकली international court of justice ने अपनी तरफ से guideline दे रखी है पाकिस्तान को कि कुल बुशन जादव को पूरा एक scope मिले कि वो अपने आपको एक तरीके से कहते हैं कि आपने आपको निर्दो innocent साबित कर पाएं ठीक है तो basically कुल बुशन जादव ये former navy officer है जिनको अभी पाकिस्तान में arrest कर रखा है कि वो कोई जासूसी करने के लिए आये थे और कुछ terror charges भी इनके अगेंस्ट में लगा रखे हैं पाकिस्तान में और उसके basis पे इनको जेल में रखा हुआ है इसको ले पाकिस्तान ने ये एक नया कानून अभी पारित किया है जिसमें कुल बुशन जादव को एक option देना कि जी आप अपनी तरफ से कुछ का अपने आपको innocent साबित करने के लिए review करवाना चाहते हो अपने जो भी judgment पाकिस्तान के courts ने दिया हुआ है उसके लिए option देना ठीक है बट इंडिया ने अपनी तरफ से कह दिया कि इसलामाबाद के जो अभी ये जो law पारित किया है इसमें बहुत सारी कमिया है इतनी प्रापर लिए जो काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है वैसे देखो consular access के लिए main approval लेना था international court of justice के दौरा consular access का मतलब कि वहाँ पर jail में कुल बुशन जादव को रखा हुआ है तो उनसे किसी की meeting हो सके पर उस meeting में भी आप देखोगे ना तो इंडियन साइड से इनकी मतलब घरवाले गए थे तो इनकी meeting भी करवाई तो एक glass shield में pack ठीक है जिसमें आवाज बिलकुल भी नहीं जा स क्योंकि पाकिस्तान की economic crisis में चल रही है राइट और वही चीजा pressure भी है खर point आपके लिए जो है वो कि international court of justice के बारे में आप एक बार जरूर पढ़ोगे यूपी सी point office है ये United Nation की बहुत important body है ठीक है आगे चलते हैं और साथ में एक काम over कर लें आप कि international criminal court ठीक है ICC और ICJ द दोनों की दोनों देखो मेरे को जैसे time मिलता है ना मैं कोशिश कर रहा हूं कि probably अभी एक दो-तीन महीने और मेरे को थोड़ा सा आप इसी तरीके से manage कर लो फिर उसके बाद मैं आपको यह जो मैं बोलता हो ना या आप कर लेना या आप कर लेना probably वह चीजे मैं आपको नहीं तो यह वीडियो मैं आपको सुभाई दे दूँ फिर शाम तक तो जो भी important entities हैं जो भी important bodies हैं जो कि current affair में आ रही है वो अलग से separate वीडियो में आपको बनाना शुरू कर दूँगा जिससे कि आपको help मिल जाएगी ठीक है अब आगे चलते हैं next news है देखो left wing extremism से hit जो areas है जहां पर भी नक्सलिजम फैला हुआ ना इंडिया में उनके लिए कुछ नए plans मतलब कुछ plans जो already चल रहे हैं उनको extension दिया गया है और main focus है rural connectivity पे कि ज़्यादा से ज़्यादा communication और connectivity एंशूर की जा सके basically union minister ठीक है information and broadcasting ठीक है ये है अनुराग ठाकुर जी उन्होंने अपनी तरफ से statement दिये हैं कि cabinet ने Wednesday को approval दिया है road connectivity को और telecom connectivity को improve करने के लिए basically इसमें लगबग 7287 ऐसे गाओं हैं जो की आप देख सकते हो left wing extremism के अंडर में आ रहे हैं मतलब नक्सलिजम जिन गाओं में फैला हुआ है ठीक है जो की फैले हुए लगबग 44 aspirational districts में aspirational districts जिन में कमिया है और जिनके अंदर बहुत ज़्यादा scope है आगे बढ़ने का तो 112 districts हैं उनमें से 44 districts हैं जो की नक्सलिजम से प्रभावीत है राइट तो जो mainly वो कौन-कौन से states में फैले हुए हैं आंदरप्रदेश, जारकंड, सतीजगर और महराष्टरा और उडिसा इ एक तो ये काम हो गया तो ये तो हो गया टेलीकॉम connectivity जिसमें 4G facilities अवेल कराई जाएगी और साथ में E-Governance को promotion दिया जाएगा दूसरा जो important decision है वो ये कि प्रधान मंतरी गड़क जो ग्राम सड़क योजना है उसको extension दिया जाएगा और जिन गाओं में अभी road नहीं बन पा हुई थी क्या इसके targets हैं क्योंकि ऐसे चीजें जो है गाओं से related जो important developmental activities हैं उन पर बहुत question आ जाते हैं prelims में ठीक है और left wing extremism की बात करो तो internal security point of views हैं जो mains का topic है उसमें भी आप GS paper 3 में उसमें भी आप इन चीजों को link कर सकते हो ठीक है और एक चीज़ जरूर आप करें जो तो आप देखो बार-बार देखा करो मेंस का syllabus बहुत ज़्यादा जरूरी है तब ही आप समझ पाओगे कि कौन सी चीज़ को हम कहां पर set कर सकते हैं example के तोर पे हैना आगे जलते हैं फिर next news है election commission ने देखो release किये है international training modules को जिसमें अलग-अलग options अलग-अलग चीज़ों के ये training दी जाएगी जो individuals जो voters हैं उनको भी और जो officials हैं उनके लिए भी guidelines है इनमें तो फिलाल देखो पांच international training modules release किये गए हैं जिससे कि एक democratic country में election हो तो आसानी से और efficiently effectively implement हो सके तो इसमें एक तो है election की planning से संबंदित एक political finance की political parties को जो पैसा मिलता है उससे related एक voters के registration से related कि ज ज्यादा है ज्यादा जो नए voters हा रहे हैं उनका registration proper हो सके और वो भी एक democratic festival जिसको हम बोलते हैं election उसमें participate कर सके हैं इसके अलावा election में technology से related और political parties को कैसे manage किया जाता है उससे related training module release किये गए हैं तो अभी हमारे जो chief election commissioner हैं उनका नाम है सुसील चंदराजी और बाकी जो election commissioner है उनमें आप नाम देख सकते हैं एक तो राजीव कुमार एक है अनूप चंदरपांडे एक हैं एंथनी बेनबरी और एक है इंपोर्ट एक तो ये तो हो गए election commission के members साथ में एक NGO भी सीज में involved है that is IFES जिसकी full form है international foundation for electoral system तो election commission ने इस NGO के साथ मिलकर के ये काम किया है जिससे की internationally जितने भी Indians है domestically तो है ही internationally भी तो उनको एक proper knowledge दी जा सके हना तू कुछ गरबर ना हो technological अपग्रेडेशन जो दिया जा रहा है उसके बारे में knowledge तो देना जरूरी है ही तो इस से related देखो एक M.O.U. sign हो चुका था 2012 में ही election commission और IFES के बीच में ठीक है अब आपको क्या करना ह वो एक काम election commission और इंडिया के बारे में अब आपको M. लक्षमी कान से एक बार revise कर लेना है ठीक है बहुत important body है इस से related question कई बार आ जाता है प्रिलिम्स में ठीक है ना आगे चलते हैं यह constitutional body है जरूर देखें आप क्योंकि हमारे constitution में mentioned is के बारे में आगे चले देखो पूरी का जो जगनाठ temple है उसमें revamp मतलब renovation किया जा रहा है कुछ नई चीजे तयार की जा रही है free corridors बनाए जा रहे है सीटिंग areas develop किया जा रहे है heritage point office और development किया जा रहे है तो इसके लिए देखो एक scheme है उस scheme का नाम आप जरूर देखोगे क्योंकि question prelims में ऐसे बन सकते हैं कि अभ development of heritage and architecture at Puri ठीक है ना तो यह अबादा scheme Puri से सम्मंदी था recently है जिसमें आप देखोगे 32 करोड रुपए जो हैं वो इस revamp project के लिए allocate किये गए हैं ठीक है जिसें की world class tourist facility और religious center के तोर पे पुरी जगनाठ temple को डवलप किया जा सके इसके लिए आप देख सकते हो श्री administration वो काम कर रहा है इसके अलावा आप देखोगे तो अभी recently जो national monument authority है उसके द्वारे के notification release किया गया था जिसमें यह था कि जो भी monuments heritage वाले areas हैं इनके आसपास में इनकी immediate vicinity में developmental projects को continue किया जा सकता है उसको क्या है विड्रो कर लिया था जो भी developmental restrictions थी उनको तो अब आपको national monument authority है इसके बारे में भी एक बार देख लेना है और important एक law भी है उसके बारे में भी देखोगे जिसमें की monuments को protection देने के लिए उस law में provisions किये हुए है उस law के बारे में आप जरूर देखोगे और उस law का नाम है ancient monuments and archaeological sites and remains act और इसको हम short में बोल सकते हैं AMASR Act of 1958 इस act के बारे में आप जरूर देखोगे बहुत important है news में रहता है ठीक है तो आगे चलता है next हम आगे explain page पे देखो एक important news है Latin America से related कि वहाँ पर सबसे महंगी एक painting अभी auction हुई है उस से related तो जो painter थी उनका नाम है Frida Kahlo ठीक है यह Mexican painter रही हुए है और इसमें जो painting आपके सामने है यह उनकी खु basically यह news में इसलिए आई है कि यह जो painting है इस painting का नाम है Diego and I ठीक है तो इसमें 30 इसको अभी 34.9 million dollars का auction अभी मिला है New York में इसलिए यह अपने आप में बहुत ही valuable work अभी बन चुकी है Latin American जो भी artist है उन लोगों के लिए ठीक है सबसे महंगा auction रहा है किसी भी artistic figure के लिए ठीक है इसमें अगर देखें तो इस portrait में इन्होंने खुद का portrait बनाया ठीक है और portrait बना दिया था इन्हों 1940s के लगबग ठीक है 1948 47 के लगबग exactly अगर figure दे 1949 right this is here ठीक है तो फिर इसके बाद में इनका खुद का demise हो जाता है 1954 में तो basically इसमें अपनी शादी के बाद में जो इनके सा के उपर मतलब आप देख सकते हैं फोटो में यहाँ पर image में यहाँ पर सर दिखा रखा है तो इनके पती का यह किस तरीके से उन्होंने कितनी परेशानिया create की थी जबकि वो co painter थे मतलब इनके साथ में ही मतलब जिन से शादी की थी वो खुद भी painter ही हुआ करते थे ठीक है painting में यूज हुई है और खुद की जो problem थी life में वो problems को इन्होंने यहाँ पर portrait किया था और उसी portrait को अभी auction में लगबग आप देख सकते हूँ 35 million dollars में अभी उसका auction हुआ है तो यह Latin American अगर arts की बात करें आर्ट point of view से तो सबसे महंगा auction है यह ठीक है अब आज हो इधर देख जिन में first का inauguration रांची में हो चुका है भगवान बिरसा मुंडा के नाम से उनकी स्मृति में और कौन-कौन से उनके नाम आप देख सकते हो एक तो राज पीपला यह गुजरात में एक है छिंदवाड़ा जो की MP में होगा एक होगा राएपुर जो की 36 गड़ में है एक में कोजी कोड और पॉंडा गोवा में यह अलग-अलग टोटल दस ट्राइबल म्यूजियम ओपन किये जा रहे हैं जिन में से एक का inauguration रांची वाले का हो चुका है बिसिकली अभी रिसेंट ही देखें तो मंडे को मंडे का मतलब गया 15th of November की बात हम कर रहे है उस दिन फर्स्ट ट्राइबल डे के तौर पे अब्जर्व किया गया है 15th of November को एक तो आप यह जरूर देखोगे कंट्री का फर्स ट्राइबल डे जिसको हम बोलेंगे जनजातिय गौरव दिवश ठीक है और में इवेंट क्या था इस दिन को क्यों अब्जर्व किया गया जनजातिय गौरव दिवश के दाम पर क्योंकि भगवान बिरसा मुंडा का जन्म इसी दिन हुआ था ठीक है प्राइम निस्टर नरेंदर मोदी जी ने राची में इस फ्रीडम फाइटर की मेमरी में इनागरेट किया एक म्यूजियम को जो की डेडिकेट किया है भगवान बिरसा मुंडा को और दूसरे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको ठीक है तो ऐसे में नो और होंगे उनके लि पर उनकी डेथ हुई थी ना बिरसा मुंडा की 1900 में एज थी के वल 24 एर्स ठीक है लगवक 37 करोड रुपए का प्रोजेक्ट है जिसमें 25 करोड रुपए तो गौर्मेंट आफ इंडिया और बचा हुआ जारखंड की गौर्मेंट अपनी तरफ से अफोर्ड कर रही है ठीक है इसके अलावा इस म्यूजियम में स्टैचूज लगाये गए हैं दूसरे ट्राइबल हीरोज जैसे की सिदू कानू ठीक है पोटो हो ऐसे ही तेलंगा खारिया ऐसे ही गया मुंडा जत्रा बगत और दिवा किशू किशून ये कुछ और ट्राइबल इंडिवीजूल्स हैं ज ठीक है तो यही में मुद्दा था वो हम देख चुके हैं और यह आजादी के अमरित महुत्साव के टाइम पे ये सेलिबरेशन ये आपजर्वेशन अपनी तरफ से किया जा रहा है जिससे की जो ट्राइबल इंडिवीजूल जिनोंने अपने सेक्रिफाइस दिये थे उन प के लिए कॉमनली ठीक है और यह राजपीपला के पास में एक जगह है जिसका नाम है गुरुदेश्वर नरंदा डिस्टिक ऑफ गुजरात वहाँ पर ये बन रहा है पहला हो गया दूसरा जो ये म्यूजियम बनेगा वहाँ पर अठारा सो सतावन से लेकर के जिसमें आप देख सकते हैं तो रायपुर की अगर बात करें तो रायपुर में जो मेन फोकस रहेगा वो वीर नारायन सिंग पे ठीक है उन्होंने भी बहुत ब्रेवरी दिखाई थी अंग्रेजों के खिलाफ अपनी आवाज उठाने में ठीक है इसके अलावा जो अलूरी की बात करें चिंदवाडा मद्यपरदेश वाले एरिया में उस वो वो आप देख सकते हो वो भी ट्राइबल लीडर्स पर फोकस्ड है कोजी कोड कोजी कोड मतलब हो गया कहां पर केरिला में वहां पर भी एक ट्राइबल इंडिवीजुल जिनका नाम है थलाकल चंतू उन् उसमें में थीम रहेगी रानी गई दिनलियू म्यूजियम ठीक है इस नाम से जाना जाएगा और आप देख सकते हो मनीपुर के मखाल विलेज में होगा और एक रामजी गोंड के गोंड म्यूजियम नाम से हैदराबाद में ओपन किया जाएगा रामजी गोंड के नाम से त तो टोटल दस होंगे, counting ध्यान रखें, जगें का नाम ध्यान रखें और statewide आप जरूर देखें इनको, ठीक है, आगे चलते हैं, फिर economy page पे जो news है वो है, non-banking financial companies, NBFC के bad loans जो हैं वो बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी RBA के द्वारा नई guidelines release की गई है, ठीक है, NPS को recognize करने के लि EMIB नहीं pay की गई है, तो आप उसको NPA की category में डाल दो, तो current जो status देखी जाए ना, तो NBFCs, non-banking finance companies हैं, उनमें जितना भी उन्होंनों लोन दे रखा है, उसका लगबग 6.4% जो लोन है, वो non-performing asset में already convert हो चुका है, अब अगर इसी तरीके से RBA की इस guideline को implement किया जाता है कि कोई भी asset से अगर एक भी EMI टाइम पे नहीं आ रही है, अभी recent events की बात करें, तो भी उसको NPA कंसिडर किया जाएगा, तो उस case में 300 basis point मतलब 3% और ज्यादा increment मतलब लगबग 9.5% तक NPAs हो जाएंगे NBFCs की, एक तो ये news है, दूसरी इदर बताई जा रही है, कि SEBI ने एक देखो, rights charter, rights charter, charter of rights release किया है, जिसमें ये है कि कोई भी individual अगर invest करता है यहाँ पर इंडिया में stock market में, तो उनके अधिकार क्या है, उनके responsibilities क्या होंगी, उनको अगर कोई problem हो तो वो किसको contact करें, कैसे problem को solution निकल सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में उसमें mention किया हु हुआ है, इसके आगे, सेभी के बारे में आप एक बार जरूर पढ़ोगे, और NBFC के उपर एक बार जरूर जरूर मारोगे आप, UPSC point of view से, ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम आगे हैं, वर्ल्ड पेस पे, वर्ल्ड पेस पे देखो, एक तो news है यहाँ पे, कि को अब चाइना में इन्वाइट किया गया है, थर्ड मिनिस्टीरियल मीटिंग होगी, अफगानिस्तान के मुद्दे को ले करके, यह पाकिस्तान के फॉरेंड मिनिस्टर ने यह बात कही है, इधर दूसरी तरफ तालीबान US Congress से ही रिक्वेस्ट कर रहा है, कि आप हमारे उ पाकिस्तान ने दिया था, पर अभी एकोनॉमी का हाल इतना बुरा है कि सो बिलियन डॉलर तक का करजा चड़ चुका है पाकिस्तान के उपर, तो इस केस में पाकिस्तान जल्दबाजी नहीं कर रहा, क्यों तालीबान को अगर रिक्वेस्टन कंट्रीज हैं, वो नाराज हो सकते हैं, और उस नाराजगी को पाकिस्तान बिल्कुल जेहल नहीं सके गा, क्योंकि फिर तो एकोनॉमिक सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है, तो ये एक छोटी सी बात थी, वो हमने देखी, इसके अलावा डबलो एचो नहीं ये कहा है, कि यॉरॉप में अभी कर अप्रोच कर रहा है, हंड्रेड माइग्रेंट से बोट में बैट करके, और कईयों की तो डैथ हो जाती है, इस तरीके से, आप देख सकते हो, छोटी सी बाट है ये, वोडन बोट, अब इसमें ये जाएंगे, ओशियन है, इतने बड़े बड़े, थोड़ा बहुत भी अग जिसमें की जो की पाकिस्तान से तो पारी पास होई रहा है, इसके अलावा पाकिस्तान उक्योपाइड गश्मीर से भी, जो की हमारा इंडिया का आप कह सकते हो टेरिटोरियल हिस्सा है, उसके बावजूद इंडिया को बिना गॉन्फिदेंस में लिए उससे पास किया जा है तो वैसे तो पाकिस्तान को ये रिक्वेस्ट की है कि वहाँ पर वही इन्वेस्टर्स को अट्रेक्ट करने के लिए आप ऐसा एंवार्मेंट बनाओ जिससे कि ज्यादा ज्यादा पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया जा सके पर वही चीज है पाकिस्तानी से रॉग नहीं देंगे कि इंडिया को टार्गेट करते हो आप इस तरीके मुवमेंट लेकर कर आ रहे हो इसके अलावा जो बाइडन और शी जिनपिंग के बीच में अब बाचीट जो हुई है ना कल की जो मीटिंग थी कलपरसों की जो मीटिंग थी उसमें यह है कि अब आम कंट्रोल क शुरू हो रहा है ठीक है इसके आगे आप देख सकते हो USA ने पाकिस्तान और चाइना को Countries of Particular Concern की लिस्ट में एंडरोल कर दिया है वजह religious freedom की पाकिस्तान में भी religious freedom नहीं है और चाइना में भी religion को लेकर के freedom नहीं दी जा रही है तो ये देखो USA के दोरा इस list maintain की जाती है जिसमें पाकिस्तान और चाइना को भी एंडर कर दिया है इसके अलावा आप देखे रहे हो बेलरूस और पॉलेंड की जो बॉर्डर है वहाँ पर जिस तरीके से migrant crisis है वो अभी continue है तो ऐसे में EU ने कुछ aid प्रोवाइड किया इन migrants को क्योंकि ठंड जबर्दस तो रही है नौर्धन पूल है मेला यहां पर पुष्कर है राजस्तान में अजमेर में यहां पर यह देखो कार्तिक मंत अभी कार्तिक शुरू हो रहा है चल रहा है महीना तो इसमें कार्तिक मंत में जो हिंदू मास है ना कार्तिक मास उसमें यह मेला बढ़ता है ठीक है तो यहां पर उंटो का मेला होता ह पर यहाँ पर अब की बार प्राब्लम क्या है कि जब से 2015 का राजस्थान केमल प्रोहिबिशन ओफ स्लोटर एंड रेगलेशन ओफ टेंपररी माइगरेशन और एक्सपोर्ट 2015 जब से आया ना तब से उंटों की पॉपुलेशन लगातार डिकलाइन कर रही है और अगर इंडि राइका जो चाम है वो भी डाउन हो जाता है तो फियर ऑफ केमल इनकी अगर बात की जाए ना तो आप इसका जवाब दोगे पुश कर मेला राजस्तान इसके लावा दो कम्यूनिटीज रिसेंटली न्यूज में थी अगर क्वेशन आ जाए राइका और रहबारी ये कौन स ठीक है और ये 2015 में लॉल आया गया था इसके पीछे वज़े ये थी कि उटो की पॉपुलेशन लगा था डिकलाइन कर रही थी तो कंजर्व करना और पॉपुलेशन को प्रटेक्ट करना बट ये लो तो और ज्यादा एड़वर्स थाबित हो गया जो ये राइकाज और रे खरीद के लेके जाएं तो उन लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी होने लग गई थी तो इस केस में अब अगर बाहर से लोग खरीद नहीं नहीं आएंगे तो फिर राइकार रेवारी वो उट क्यों पालेंगे सेदी सी बात हो उनके लिए मुनाफ़े का सोदा नहीं तो इसलिए नुकसान हो रहा है उनको बहुत ज़्यादा दूसरी तरफ अगर देखें कि अगर लोकली भी अगर एक उट को दूसरी जगह से यह मालो ट्रेक में लोड़ करके ले जाया जा रहा है ना तो उसके लिए कॉमपेटेंट अथियूरिटी चाहे वो डिस्टिक कले यह दर्फ मींज एक लीगल एडवाईजर के तौर पे इनको काम भी दिया गया था कि आप एक बार रिव्यू करो इस लॉक को तो उन्होंने भी यह कहा कि इस लॉक का अमेंड करने की ज़रुत है और साथ में एक्सपर्ट्स का भी यही कहना है कि लगातार हमें इसको अमें है नहीं एक इंपोर्टन न्यूज है उसमें एजर डालता है सौरव गांगुली जो की बी सी सी आई के प्रेजिडंट है उनको अभी अपॉइंट कर दिया गया है आई सी सी की जो मैंस क्रिकिट कमीटी है उसके चैर्मेन के तौर पे अभी तक अगर देखें तो पिछले न है यह चीज बता इजा रही इसके अलावा आई सी सी की जो चैर्मेन है उनका नाम है ग्रेग बार्कले तो यह कुछ इंपार्न न्यूज है वह हमने धी ठीक है बाकी तो देखो इतनी कोई अपाजननल क्रिकिट अगेडमी है तो इसमें पेस बॉलर्स को गाइड गाइड कर